Episode five में हम देखते हैं Mr Queen सबके सामने ये कह देती है, मैंने खुद ही सुसाइड करने की कोशिश की थी। ये सुन सब हैरान थे। फिर वो वही पत्र दिखाती है जो सोयंग ने लिखा था। तो बड़ी राजमाता गुस्से से कहती हैं, क्या कह रही हैं आप? क्या आप ये कहना चाहती हैं आपने अपनी शादी से एक रात पहले सुसाइड करने की कोशिश की थी? क्या कारण है? पर Mr Queen को तो कुछ पता ही नहीं था और उसे कुछ सूझ भी नहीं रहा था। यूबिन बेहोश हो जाती है तो राजकुमार उसे जा पकड़ लेता है। ये देख Mr Queen भी बेहोश होने का नाटक करती है। कोर्ट लेडी चोई और होंगयोन Mr Queen को पकड़ लेते हैं। तभी राजा उसकी तरफ बढ़ने लगता है। उसे देख Mr Queen सोचती है, नहीं, क्या ये मुझे उठाने वाला है? मत आओ, रुक जाओ, पास मत आना। और राजा Mr Queen को छोड़ यूबिन को उठा लेता है। सब ये देख हैरान थे। जुआगिन बड़ी राजमाता को गुस्से में देख कहता है, महारानी जी झूठ बोल रही हैं ताकि यूबिन को बचाया जा सके। वो महारानी की बहन जैसी हैं, उनके दयालु दिल पर कृपा करें। उन्होंने अपनी दोषी को भी दया दिखाई है, इसलिए कृपा आप दया दिखाएं। Mr Queen को बेहोश देख किम ब्योंग उसे उठा लेता है और राजा को गुस्से भरी नजरों से देखता है। तभी हम Mr Queen के पिता मुनग्योन को देखते हैं जिसकी पट्टियां बंधी थी। वो आकर कहते हैं, क्या कोई मनोरंजक कार्यक्रम चल रहा है, इतनी भीड़ क्यों? फिर वो महारानी को बेहोश देख भाग के उनके पास आते हैं। राजा यूबिन को लेकर वहां से चला जाता है। छोटी राजमाता कहती हैं, बड़े दिनों बाद ऐसा दिलचस्प नज़ारा देखने को मिला है। खैर, इससे ये तो पता चल ही गया कि ये किम वंश का प्लान नहीं था, वरना महारानी क्यों यूबिन को बचाती। इधर महारानी को बेहोश देख मुनग्योन रोने लगता है और होंगयोन से पूछता है, ये अचानक से ऐसे बेहोश कैसे हो गई? होंगयोन रोते हुए बताती है कि पानी देखते ही इन्होंने कई बार उसमें छलांग लगाने की कोशिश की थी, तो शायद डूबने के सदमे के कारण ऐसा हो रहा है। और सब रोने लगते हैं। Mr Queen जो बेहोशी का नाटक कर रही थी सोचती है, अब बस भी करो, अगर ऐसे ही रोते रहोगे तो मैं होश में नहीं आ पाऊंगी। जब मुनग्योन कहता है, हमें रोना नहीं चाहिए, हमें रोता देख महारानी और परेशान होंगी, तो Mr Queen सोचती हैं, बिल्कुल सही, ठीक है, तो क्या मैं धीरे धीरे होश में आने की तैयारी करूं? और अपनी आंखें खोलने ही वाली थी, पर सब फिर से रो, जोर जोर से रोने लगते हैं। और मुनग्युन कहता है, आपको तो कभी अपनी माँ का प्यार भी नहीं मिला। तो कोर्ट लेडी चोई रोते हुए कहती हैं, हमारी बेचारी महारानी, मुझे नहीं पता था आप इतने मुश्किल वक्त से गुजर रही थी, पर मैं आपको डांटती रही। ऐसा लगता है जैसे आपको मैंने ही तालाब में धक्का दिया हो महारानी जी। Mr Queen सोचती है, ठीक है, मैं हार मानती हूँ, ऐसा ड्रामा मैं नहीं संभाल सकती।
किम्ब्योंग महारानी के साथ बिताए पल याद कर कहता है, मैंने सोचा था कि आपको त्याग देने से आप खुश रहेंगी। महल में आने से पहले तो आप खुश रहती थी, लेकिन जब महल में आ गई तो आपने सुसाइड करने की कोशिश की। और फिर राजा वाली बात याद कर कहता है, क्या यही कारण था? इधर बड़ी राजमाता महारानी की इस हरकत पर बहुत गुस्सा थी और महाराज की गुस्ताखी पर भी। तभी हम फ्लैशबैक में देखते हैं कि तालाब वाली रात महारानी ने बड़ी राजमाता से कहा था कि मैं महल छोड़ना चाहती हूँ क्योंकि मैं एक अच्छी महारानी बनने लायक नहीं हूँ। तो बड़ी राजमाता कहती हैं, इसका मतलब आप जानबूझकर लोगों पर अत्याचार करवाती थी ताकि महारानी न बन सकें, और आपकी किस्मत का फैसला तो उसी दिन हो गया था जिस दिन आपका जन्म हुआ था। महारानी बनकर अपने परिवार की सेवा में अपना कर्तव्य निभाना, आप यहाँ अपनी मर्जी से वापस नहीं जा सकती। अगर आप मरना भी चाहती हैं तो भी महल में ही मरिए। प्रेजेंट में ये सब याद कर बड़ी राजमाता कहती हैं, हमने नहीं सोचा था कि महारानी सुसाइड करने की सच में कोशिश करेंगी। फिर हम महारानी को तालाब की तरफ भागते देखते हैं। तभी उसके आगे बड़ी राजमाता प्रकट होकर कहती हैं, आप घर नहीं जा पाएंगी महारानी बोंगवान, जब तक आप इस महल में गल सड़कर मर नहीं जाती तब तक आप अपनी पूरी लाइफ यहाँ ही बिताएंगी, एक किन्नर बनकर। और जब Mr Queen तालाब को खाली देखती है तो रोते हुए कहती है, नहीं मुझे किन्नर नहीं बनना। और Mr Queen की आंखें खुल जाती हैं, यानी ये Mr Queen का एक भयानक सपना था। तो होंग्योन Mr Queen को कहती है, आपके पिता थोड़ी देर पहले ही गए थे, अगर आप पहले उठ जाती तो उनसे मिल लेती। Mr Queen कहती है, किस्मत अच्छी थी जो मैं उनसे नहीं मिल पाई। और सोचती है, अगर उनको पता चलेगा कि उनकी प्यारी बेटी की बॉडी में किसी लड़के की प्रेत आत्मा है तो उन्हें बहुत बुरा लगेगा। और फिर होंग्योंग के साथ तालाब के पास जाती है और उसे पता चलता है कि कुआं खाली हो गया है, इसलिए और देर लगेगी। फिर वो कहती है, शायद जितना भरा होगा उतना ही काफ़ी होगा। जैसे ही वो तालाब की तरफ जाने लगती है, होंगयोन उसके आगे आके कहती है, मैं आपको फिर से सुसाइड करने की कोशिश नहीं करने दूंगी। Mr Queen कहती है, बात वो नहीं है, मैं वहाँ जीने के लिए जा रही हूँ, यही एक तरीका है जिससे मैं जी सकती हूँ। फिर Mr Queen भाग के तालाब की तरफ जाने लगती है, पर होंगयोन उसका पैर पकड़ कहती है, वहां जाने के लिए आपको पहले मुझे मारना पड़ेगा। तो Mr Queen कहती है, अगर उस बड़ी राजमाता ने मन बदल लिया और फिर से तालाब खाली करवा दिया तो मेरा क्या होगा? कोर्ट लेडी चोई भी Mr Queen की दूसरी टांग पकड़ कहती हैं, मैं आपको कभी किसी काम के लिए मना नहीं करूंगी, प्लीज ऐसा मत करिए। Mr Queen अपने आप को छुड़वाने के लिए होंगयोन को गुदगुदी करती है, पर होंगयोन कहती है, इस बार मुझे गुदगुदी नहीं होगी। और फिर mister Queen court lady Choi को गुदगुदी करने लगती है।
तो कोर्ट लेडी चोई रोते हुए कहती हैं, मैंने तो बहुत पहले ही हंसना छोड़ दिया। Mr queen कहती है, ठीक है नहीं जा रही, और खड़ी हो अपने आप को छुड़वाती है। फिर हम देखते हैं Mr queen ने एक दास को पानी में भेज दिया ताकि चेक किया जा सके कितना पानी है, पर तालाब में इतना पानी नहीं था कि कोई इंसान डूब सके। फिर राजमाता Mr queen को अपने पास बुलाकर कहती हैं, अगर आप सुसाइड कर महारानी बनने से बचना चाहती थी तो हम आपको महारानी की पदवी से हटा देंगे और आपको आपके पिता के घर कैद कर दिया जाएगा और बाकी की जिंदगी वहीं बितानी पड़ेगी। ये सुन Mr queen डर जाती है क्योंकि ऐसे तो वो घर ही नहीं जा पाएगी। तो Mr queen कहती है, माफ़ करना बड़ी राजमाता जी, तालाब में लगभग डूबने के बाद मेरी याददाश्त वापस नहीं आई है। मुझे तो ये भी याद नहीं कि मैंने अपनी जान लेने की कोशिश क्यों की थी। मैं आपके फैसले के खिलाफ नहीं जाना चाहती थी। जब बड़ी राजमाता कहती हैं, आपने हमें सीधे चुनौती दी है, तो Mr queen सोचती है, ये तो मुझे आसानी से माफ़ करने वाली है नहीं, और अपना नाटक शुरू कर कहती है, मुझे मार दीजिए बड़ी राजमाता जी, मैं मरने के ही लायक हूँ। मैं अपने परिवार के खिलाफ भी नहीं जा सकती और ना ही अपने पति के खिलाफ जा सकती हूँ। मुझे इस दर्द से आज़ाद करिए, प्लीज़ मुझे जहर पीने का आदेश दें। तो बड़ी राजमाता कहती हैं, क्या कह रही हैं आप? पहले तो तालाब में कूद गई और अब जहर मांग रही हैं। आप इतनी कमज़ोर क्यों हैं? क्या मरने से सब ठीक हो जाएगा? आपकी इस हरकत से हम छोटी राजमाता से एक दाव हार गए हैं। अब तो वो हमारे किम परिवार के खिलाफ इसका यूज़ करने की कोशिश करेंगी। फिर बड़ी राजमाता Mr queen को एक और मौका दे देती हैं। जब Mr queen कहती हैं, आप चिंता न करें, तो ज्वागिन Mr queen को धमकी दे कहता है, चिंता में हम नहीं, हमारे पास किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है। अगर कोई चीज़ प्रॉब्लम बन जाती है तो हम बस उसे हटा देते हैं, और वो पत्र जला देता है। फिर हम देखते हैं वही नकाब वाला आदमी ज्वागिन को बताता है, राजकुमार ने ओवोल को छुड़वा लिया और वो सात लोग थे। यहाँ हमें पता चलता है कि ये आदमी ज्वागिन की बात इसलिए मानता है क्योंकि ज्वागिन उसे उसकी खास बीमारी की दवा देता था। अगर वो ऐसा नहीं करेगा तो उसे दवा नहीं मिल पाएगी। इधर राजा राजकुमार से कहता है, हमने महारानी को गलत समझा। तो राजकुमार कहता है, वो ये सब नाटक कर रही हैं ताकि आपका मन बदला जा सके। तो राजा कहता है, लगता है आपको महारानी की सब बातें और काम बुरे इरादे वाले लगते हैं। तो राजकुमार कहता है, वो किम परिवार से हैं। किम वंश किस तरह का भेड़ियों का झुंड है, उन्होंने हमारे परिवार के सभी लोगों को मार दिया था, हम एक बार भी इस बात को भूल नहीं सकते। तो राजा कहता है, हम भी नहीं भूल सकते, लेकिन महारानी ने जो आज किया था उसे भी तो नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता।
तभी हम फ्लैशबैक में देखते हैं उस तालाब वाली रात महारानी ने राजा को धोखे से वहां बुलाकर कुछ कहना चाहती थी। तो राजा कहता है, अब आप क्या कहना चाहती हैं, हम तो पहले से ही आपके परिवार के शिकंजे में हैं, अगली बार हमसे पत्र मांग लीजिए। तो महारानी सोयंग आंखों में आंसू भर कहती है, क्या आप हमसे इसलिए नफरत करते हैं क्योंकि हम किम वंश से हैं? तो राजा कहता है, मैंने कभी नहीं कहा कि मैं आपसे नफरत करता हूँ। महारानी सोयंग कहती हैं, तो क्या आप हमें पसंद करते हैं? अगर हम किम वंश से नहीं होते तो क्या आप हमें किसी और नज़र से देखते? तो राजा कहता है, ऐसा कभी नहीं होता, क्योंकि आपको महारानी की गद्दी इसलिए ही मिल रही है क्योंकि आप किम वंश से हैं। महारानी सोयंग कहती हैं, हमने खुद भी इसके लिए बहुत मेहनत की है, हम महारानी केवल अपने नाम के कारण ही नहीं बन रहे, इसके लिए हमने पूरी लाइफ मेहनत की है, लेकिन सब ऐसा क्यों? तो राजा कहता है, कल आपको वो गद्दी मिल जाएगी जिसकी आपने इतनी इच्छा की थी, और वहां से जाने लगता है। महारानी सोयंग राजा को कहती है, आपको हमसे प्यार करना ही होगा। पर राजा नफरत से देखकर कहता है, क्या ये एक आदेश है? ये सब याद आते ही राजा कहता है, शायद हमारी कठोरता ने महारानी को उस तालाब में धकेल दिया। फिर राजा कहता है, हम महारानी से मिलकर पता लगाएंगे कि ये वो नाटक कर रही थी या सच था, और राजकुमार को यूबिन का ध्यान रखने को कह चला जाता है। इधर Mr Queen काफी परेशान थी कि पता नहीं वो वापस जाएगी या नहीं, और फिर कहती है, इस सब का उस कमीने चोलजोंग को ही दोष देना चाहिए। अगर वो महारानी सोयंग के साथ अच्छा करता तो वो सुसाइड ही ना करती और मैं इस बॉडी में नहीं आता। राजा के आते ही Mr Queen गुस्से से उसे कहती है, आपको मेरी इतनी चिंता है और फिर भी आपने मेरी गर्दन पर तलवार टिकाई थी। जब से मैं यहाँ आई हूँ एक दिन भी आराम से नहीं बीता। जैसे ही मैंने अपनी आंखें खोली मुझे कहा कि अगले दिन तुम्हारी शादी है। मेरा पति नाम का कोई आदमी जो मेरे साथ एक ही बिस्तर पर सोता है मुझे मारने की कोशिश करता है, और अब तो मेरे परिवार वाले भी मुझे महारानी की पदवी से हटाने के लिए धमका रहे हैं। सुनकर अच्छा लगा, तुम्हें तो यूबिन को महारानी बनाने का बहुत अच्छा मौका मिल गया होगा। तो राजा कहता है, आप एक लड़ने वाले मुर्गे की तरह क्यों भड़क रही हैं? हम यहाँ आपसे लड़ने नहीं आए थे। Mr Queen कहती है, आपका तो चेहरा देख के ही मैं भड़क जाती हूँ, ऐसा क्यों नहीं? आप जो मुझे मारना चाहते हैं और आपकी वो लवर जिसके प्यार में आप दीवाने हैं, आप दोनों को बचाने के लिए हो सकता है मैं मारी जाऊं। ऐसा ही हाल रहा तो मुझे सुसाइड करने पर मजबूर होना पड़ेगा। अगर इस हालत में मुझे गुस्सा नहीं आएगा तो मतलब मैं इंसान नहीं, भगवान बुद्ध हूँ। राजा कहता है, आपको हमसे बहुत शिकायतें होंगी, हम समझाते हैं। पर Mr Queen कहती है, मुझे मत समझाओ, वो समझाना वमझाना आपको मेरी गर्दन पर तलवार रखने से पहले कहना चाहिए था। नहीं, जिसने आपसे शादी होने से एक दिन पहले सुसाइड करने की कोशिश की थी उस बॉडी को तब समझना चाहिए था।
अब बहुत देर हो गई है, जाओ अब यहाँ से, जब तक अपने घुटनों के बल बैठकर मुझसे माफी नहीं मांग सकते तब तक मत आना। और राजा के जाते ही गुस्से से अपनी हेयर पिन गेट पर मारती है। बाहर आकर राजा देखता है कि तालाब को फिर से भरा जा रहा है। यूईबिन के पास आकर राजा उसे गले लगा लेता है। ये देख राजकुमार अपनी नजरें झुका वहां से चला जाता है और यहाँ साफ पता चलता है कि राजकुमार यूईबिन को लाइक करता है। राजा यूईबिन को कहता है, आगे से आप ऐसा कुछ ना करना जिससे आपकी जान को खतरा हो, और जब तक सब ठीक नहीं हो जाता तब तक राजकुमार आपकी रक्षा करेंगे। होंग आकर बताता है कि ओवोल ठीक है और उसका भी इलाज किया जा रहा है। राजकुमार ने उसे बचाने के लिए बहुत मेहनत की है। ये सुन यूईबिन राजकुमार को धन्यवाद करती है। राजा बताता है कि महारानी हमसे बहुत नाराज हैं और अब तो महारानी को समझना और भी मुश्किल हो गया है। फिर हम किम्ब्योंग को देखते हैं जो अपने पिता जुआगिन से कहता है, मैं राज अनुसंधान विभाग का प्रमुख अधिकारी बनूंगा। यहाँ हमें इस बात का भी पता चलता है कि जुआगिन अपने बेटे किम्ब्योंग को भी अपने इरादों के बारे में बताना नहीं चाहता। यूईबिन अपनी दासी ओवोल का पता लेने आती है और उसे घायल देख उदास होती है। ओवोल कहती है, उस आदमी ने नकाब पहन रखा था पर उसकी आवाज़ याद है मुझे। फिर यूईबिन एक कीमती चीज़ ओवोल को देकर कहती है, अगर बाहर जाते टाइम तुम्हें कोई प्रॉब्लम हो तो इसे रिश्वत के लिए यूज़ कर लेना। तुम महल से चली जाना, यहाँ तुमने बहुत कुछ सहन किया है। फिर हम देखते हैं कि पूरे महल में ये बात अफवाह की तरह फैल जाती है कि, कि महाराज ने बड़ी राजमाता की बात नहीं मानी और महाराज ने यूईबिन को महारानी के सामने उठाया। ये अफवाह एक से दूसरे और दूसरे से तीसरे में बीमारी की तरह फैल जाती है। दरबार में किम्ब्योंग को अनुसंधान विभाग का प्रमुख अधिकारी नियुक्त करने की चर्चा होती है। राजा इस फैसले से खुश नहीं था, पर मंत्रियों और बड़ी राजमाता के होते हुए क्या कर सकता था। इधर यूईबिन ओवुल के लिए काफी दुखी होती है और राजकुमार से पूछती है, जब आप चिंता में होती हैं तो सब कैसे भूल पाते हैं? राजकुमार कहता है, मैं अपने दोस्त होंग के पास चला जाता हूँ। फिर हम देखते हैं राजकुमार को एक पोजीशन में खड़ा कर यूईबिन उसकी पेंटिंग बनाती है, पर राजकुमार बार बार यूईबिन को ही देखे जा रहा था। किचन में Mr Queen बैठी कढ़ाई कर रही होती है। फिर वो होंगयोन को कढ़ाई वाला कपड़ा दे टेलर को देने भेजती है। होंगयोन जाने लगती है, फिर रुक के कहती है, मुझे भेजने के बाद आप फिर से तालाब की तरफ तो नहीं जाएंगी ना? Mr Queen कहती है, क्या तुमने किसी को देखा है जो सुसाइड करने से पहले इतनी मेहनत करे? और लगता है तुम भूल गई हो कि सी सी टी वी हमेशा नजर रखता है। और फिर इशारा कोर्ट लेडी चोई की तरफ करती है जो बिना पलक झपकाए Mr Queen पर नजर रखे हुई थी। बड़ी राजमाता ने शाही बावर्ची का बना खाना वापस करवा दिया था, इसलिए Mr Queen खाना बनाती है। बाकी बावर्ची भी Mr Queen की बात सुन रहे थे और शाही बावर्ची की तो कोई बात ही नहीं सुन रहा था। बड़ी राजमाता बड़ी बेसब्री से Mr Queen का बना खाने का इंतजार कर रही थी। जब वो देखती हैं कि खाना पालकी में आया है, वो हैरान हो जाती हैं। फिर वो खुश होकर खाना खाती हैं। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि छोटी राजमाता यूईबिन को चढ़ाते हुए अपनी तरफ करने की कोशिश करती हैं और, और कहती हैं, वो महारानी राजा को अपनी तरफ कर रही है।
फिर हम फ्लैशबैक में देखते हैं उस तालाब वाली रात को महारानी सोयंग यूबिन को कहती है, आज रात तुम महाराज से नहीं मिल सकती, क्या हमारा सब कुछ छीन लेने के बाद ही आपको चैन पड़ेगा? जिस पर यूबिन कहती है, क्या आपने पत्र बदल दिया है? तो महारानी सोयंग कहती हैं, आपने तो उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट कुछ बदल दिया है, तो हम इतना सा बदलाव नहीं कर सकते? हमें आपका झूठ पता है, अगर महाराज को वो सच पता चलेगा तब आपको पता चलेगा कि हमारा दिल कितना दुख रहा है। आपको महसूस होगा कि जब आप किसी से प्यार करते हैं और वो आपसे नफरत, तो कैसा लगता है। हमेशा वैसे ही ज़िंदगी बिताना कितना मुश्किल है। अगर आप झूठ को जीवित रखना चाहती हैं तो महल से चली जाइए। ये सुन यूबिन की आंखों में डर साफ दिख रहा था। फिर यूबिन कहती हैं, आपको हमारी कमजोरी पता चल गई है तो ठीक है, महाराज को सच बता दो, लेकिन साथ ही उनको एक और सच पता चलेगा कि आपने महाराज को मारने की कोशिश की थी, तुम्हें सब पता था। अब आप भी ज़रूर अपने किसी को खो बैठेंगी। और तभी महारानी तालाब में कूद गई थी। ये देख यूबिन हैरान हो वहां से चली गई थी। प्रेजेंट में हम यूबिन को देखते हैं जो उसी बारे में सोच रही थी। बारिश पड़ने लगती है तो शाही बावर्ची Mr Queen से कहते हैं, आपको जल्दी अपने कमरे में वापस लौट जाना चाहिए, ये बारिश रुकने वाली नहीं। तो Mr Queen कहती हैं, आपको कैसे पता, क्या आप कोई सुपरफास्ट कंप्यूटर वगैरह हैं? शाही बावर्ची कहते हैं, पता नहीं आप क्या कह रही हैं, लेकिन रात भर बारिश होगी, इतनी बारिश होगी जैसे कोई कई घंटों तक बाल्टी भर पानी गिराता रहे। ये सुन Mr Queen कहती है, तो फिर तालाब और कुआं पानी से भर जाएंगे। फिर हम राजा को देखते हैं जो युद्ध कला की किताब पढ़ रहा होता है, लेकिन उसे बार बार रानी की बात याद आ रही होती है और कहता है, जबकि घुटने टेकना रोजाना की बात बन चुकी है, पर हम उस एक इंसान के सामने नहीं टेक पाएंगे जिसके सामने टेकने चाहिए। इधर बारिश में Mr Queen बड़ी खुश हो कहती है, ठंड लगने की किसे चिंता है जब ऊपर वाला इस तरह मेरी मदद कर रहा है। कोर्ट लेडी चोई और होंगयोन Mr Queen को भीगने से रोकती हैं। रास्ते में जाते हुए राजा भी Mr Queen को बारिश में खुशी से नाचते हुए देखने लगता है। Mr Queen पागलों की तरह नाचे जा रही थी। Mr Queen को देख राजा कहता है, ये लड़की सच में एक पहेली है। फिर राजा Mr Queen के पास जा कहता है, हम आपसे माफी मांगने आए हैं। Mr Queen कहती है, छोड़िए अब जाने दीजिए। राजा कहता है, जी नहीं, जाने नहीं दे सकता। Mr Queen कहती है, मैंने कहा ना कि सब ठीक है, तो आप चिपकू क्यों बन रहे हैं? मुझे ज़्यादा चापलूसी पसंद नहीं, इसलिए जाइए। राजा कहता है, जाएं? हमने आकर माफ़ी मांगने के लिए हमारी सारी हिम्मत जुटाई और आप बस इतना ही कहेंगी? और फिर कहता है, राजघराने के कुछ नियम हैं, आप कब तक ये अजीब तरीके से बातचीत करती रहेंगी? Mr Queen हंस के कहती है, आज रात तक, बस आज रात तक, कल सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा। और नाचने लगती है। फिर राजा जाता हुआ अपनी अम्ब्रेला Mr Queen को दे कहता है, आज हमारी फीलिंग्स को ठेस पहुंची है, इसलिए हम आपके साथ रात नहीं बिता पाएंगे, आप अकेले ही सो जाइए। ये सुन तो Mr Queen कहती है, ओ ये ये तो सबसे अच्छी बात हुई।
जाते हुए राजा अपने आप को खुश हो कहता है, अच्छा नाटक किया हमने। राजकुमार राजा के पास आ कहता है, क्या आप बिना अम्ब्रेला के बाहर आ गए? राजा कहता है, कभी कभी बारिश में भीगना अच्छा होता है, मन से सब चिंताएं जैसे बह जाती हैं। Mr queen और भी अजीब तरीके से कमर निकाल डांस करती है, जिसे देख कोर्ट लेडी चोई हैरान थी। तभी बादल गरजने लगते हैं। कोर्ट कोर्ट लेडी चोई कहती है, ऊपर वाला नाराज हो गया। Mr queen कहती है, मेरी कमर के झटकों पर नाराज होइए और थोड़ा और पानी बरसाइए। और फिर वैसे ही नाचने लगती हैं। इधर पुंगयांग वंश के मंत्री महारानी को गद्दी से उतारने की बातें कर रहे थे और इसके लिए एक डॉक्यूमेंट भी तैयार करवाते हैं। बारिश से कुएं और तालाब भर चुके थे। फिर हम Mr queen को देखते हैं जो चुपके चुपके कोर्ट लेडी चोई और होंगयोन को बाय कर तालाब की तरफ आकर कहती है, आखिरकार। फिर वो अपनी हेयर पिन से पत्थर पर लिखती है, मैं बिना किसी कारण आया था और अब जा रहा हूँ बोंगवान। और अपनी हेयर पिन वहीं रख तालाब को देख कहती है, अब मैं अपनी सही जगह चला जाऊंगा, और तालाब में कूद जाती है। वो तालाब में डूबने लगती है। तभी राजा उसकी तरफ तैरता हुआ आता है। वो राजा से दूर जाने लगती है, पर राजा उसे पकड़कर तैर के पानी के ऊपर लाने लगता है। एपिसोड फाइव यहीं पर एंड हो जाता है।
अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, कमेंट और शेयर करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं हर रोज़ एक नई वीडियो अपलोड करती हूँ। और वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को भी दबा देना।